नमस्कार, हमारे चैनल पे आप सब बहनों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आपकी फरमाइश पर हम आज GOLE GALE की CUTTING लेके आए हैं। आप सब मेरे व्यूअर्स हमें पूछते हैं कमेंट करके कि भी मैम आप GOLE GALE की CUTTING प्रॉपर बताएं, स्वेटर बुनते हुए नहीं बताएं, अलग से GOLE GALE की CUTTING बताएं। तो आज हम आपको GOLE GALE की CUTTING बताने जा रहे हैं। GOLE GALE की CUTTING कैसे करनी है वो आप देख लीजिए। हमने क्या किया है, हमने एक स्वेटर बुना है, अभी इसकी वीडियो अपलोड फुल की करेंगे बनाकर फुल वीडियो, लेकिन GOLE GALE की CUTTING कैसे करनी है वो इस पे आज हम आपको बताएंगे। जैसे ये बैक साइड है, बैक साइड है, हमने 9 इंच बुनना है शोल्डर, 9 इंच शोल्डर बुनना है, वो हम आपको बता देते हैं। ये 7 इंच हमने शोल्डर बुन लिया है, जहां से हमने CUTTING की थी 7 इंच शोल्डर है, तो हमने 9 इंच शोल्डर रखना है। 9 इंच शोल्डर रखना है तो 2 इंच आगे हमने अभी बनाना है, वो 2 इंच हम डाउन बैक का गला रखेंगे। जब बैक का गला डाउन नौ दो इंच बन जाएगा, उसके बाद हम फ्रंट का गला रखेंगे। जो हम फ्रंट का गला रखेंगे उसकी CUTTING हमने सेम की है शोल्डर की। आगे हम 4 इंच इसको डाउन रखेंगे। जैसे ये 5 इंच हमने बुना है, जहां से हमने CUTTING की थी वहां से 5 इंच है, 5 इंच 4 इंच और बुनेंगे तो हमारा ये टोटल 9 इंच हो जाएगा। तो हम फ्रंट की 4 इंच डाउन CUTTING करेंगे। तो इसके लिए हमने फिर क्या करना है, पहले हम बैक साइड की CUTTING आप तो आपको बताने जा रहे हैं। आपके शोल्डर में जितने भी गटाई के बाद फंदे रह जाते हैं उसमें हमने CUTTING करनी है। तो हमने पहले ये देखना है कि हमने शोल्डर की CUTTING कितनी कर, शोल्डर के फंदे कितने रखने हैं। सबसे पहले आपने कोई काउंट नहीं करना, कुछ नहीं करना, आपने बस यही देखना है कि शोल्डर के फंदे कितने रखने हैं। तो हमने शोल्डर के फंदे इसके रखने हैं 24। तो कैसे रखेंगे, 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 और 24, इतने फंदे हमने शोल्डर के रखने हैं। जहां हम मार्क लगा लेंगे। देखिए हमें वाले जो हमारे मार्क होते हैं, ये किट मिलती है अमेजोन से। हमें बहुत से व्यूअर पूछते हैं कहाँ से मिलती है। आप अमेजोन पर जाकर निटिंग किट बोलिए, लिखिए तो आपके पास ही आ जाएगी। तो हमने जहाँ पे 24 फंदों में एक मार्क लगा लेना है।
लगा के दिखाते हैं हम आपको। ये देखिए, ये ट्वेंटी फोर का हम शोल्डर रखेंगे तो जहां हम मार्क लगा लेंगे और ट्वेंटी फोर फंदे हम इधर रखेंगे। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, चौबीस, ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी फोर फंदे ही हम इधर रख रहे हैं और जहां पे हम मार्क लगा लेंगे। आप सेफ्टी पिन भी लगा सकते हैं जो आती है। ये देखिए, हमने ट्वेंटी फोर पर इसको लगा लिया है। अब हमने क्या करना है, अब दोनों तरफ ये देखिए सेफ्टी पिन आ गई है। कैसे फंदे बीच वाले कम करने हैं हमने, जो जहां पे घटाई डालनी है शोल्डर की ऐसे गुलाई में, वो हम क्या करेंगे, चार फंदे एक बार में कम करेंगे, फिर हम तीन फंदे कम करेंगे, फिर दो, फिर एक, बस इतने फंदे, दो चार, दो चार छः आठ दस, दस फंदे हम रखेंगे। दो चार छः आठ दस। हम क्या करेंगे, दो चार फंदे कम करेंगे, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, तो इतने फंदे फिर हम मार्क लगा लेंगे। तो जहां तक हम बुन लेंगे, जो हमारा जैसा डिजाइन है वैसा ही हम बुनेंगे। दस फंदे आगे, ट्वेंटी फोर वो फंदे थे और टेन फंदे, तो थर्टी फोर टोटल फंदे हैं हमारे इधर। ये देखिए ट्वेंटी फोर शोल्डर के दस फंदे, दो चार छः आठ दस, ओनली टेन फंदे हम ये रख लेंगे, जो कि हम जब बुनेंगे तो चार तीन दो एक की कटिंग करेंगे। तो जहां भी हम मार्क लगा लेंगे कि इतने फंदे हमने गटाई में डालने हैं जब बुनेंगे। आगे के हम इधर से भी दस फंदे ले लेंगे, दो चार छः आठ दस, जहां पर भी हम मार्क लगा लेंगे। तो जहां पर भी मार्क लगा लिया तो ट्वेंटी फोर ये हैं, दस फंदे ये हैं, इधर भी ट्वेंटी फोर हैं, दस फंदे हैं, इतने हमने रख लिए हैं। बाकी फंदे हम एक बार में ही कम करेंगे। कैसे करेंगे, थ्रेड राइट साइड है, राइट साइड में थ्रेड करेंगे पीछे और पीछे को हम दो का एक करेंगे ऐसे, क्योंकि इन फंदों को हमने फिर उठाना भी है। दो जितने फंदे बचे हैं वो रखने हैं आपने, ये नहीं है कि आपके कितने बचे हैं, काउंट करने की जरूरत नहीं है, बस साइडों के फंदे काउंट कीजिए। तो ऐसे हम ये दो का एक करते हुए पूरे फंदे ये देखिए बंद करेंगे जहां तक।
थोड़े लूज करने हैं, कोई टाइट नहीं करने। अगर आप टाइट फंदे बंद करेंगे, बाइंड करेंगे तो फिर वो लूज हो जाए, मतलब टाइट गला बनेगा, गले की ग्रेस नहीं आएगी। तो ऐसे हमने बंद करते हुए पूरे फंदे बंद करने हैं। जी देखिए फ्रेंड्स, हमने ये अठारह फंदे हैं, जितने बचे हैं मतलब उतने हमने बाइंड कर दिए हैं। हमने रखे कौन से हैं ये ध्यान देना है। चार तीन दो एक, जो हम आ, हर आ, जब उल्टी सिलाई आएंगे तो हम इसकी गटाई करेंगे, क्योंकि इधर को करेंगे आ, और फिर इधर को करेंगे तो हम सीधी साइड करेंगे। तो एक फंदा जो देखिए हमारा बचा हुआ है, इसको भी हम, इसकी भी हम कटाई कर देंगे। तो टोटल फंदे हमारे जितने बीच के हैं वो कम हो गए हैं, और इधर वाले हमारे इस सेफ्टी पिन से दो चार छः आठ दस, दस फंदे बचे हैं। अब इन दस फंदों को हम जैसा डिजाइन है वैसा बुनेंगे, क्योंकि बीच वाले फंदे कम हो गए हैं जी देखिए, है ना। अब इन फंदों को हम बुनेंगे। मार्क हमने हटा लिया है इधर से, क्योंकि जैसा हमारा डिजाइन है वो तो हमने पूरी सिलाई बनानी ही है। ऐसे इधर से भी हम मार्क हटा देंगे। अभी लगाते हैं मार्क, क्योंकि हमने चौबीस फंदे रखने हैं। दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस फंदे हैं। इसमें से चौबीस हमने रख लेने हैं, लेकिन बुनना हमने अभी पूरा पूरे फंदे बुनने हैं। तो जो जैसा डिजाइन है वैसा ही बुन लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, दस फंदे बीच के हैं, चौबीस शोल्डर के हैं, ऐसे ही चौबीस शोल्डर के हैं, दस फंदे ये हैं। अब हम मार्क हटा देंगे और इधर वाला भी हटा देंगे, क्योंकि इतने फंदे हमने गटाई डालनी है गोल गले की बैक साइड से। तो हम अब क्या करेंगे, पहले हमने इकट्ठे फंदे बंद किए थे, अब हमने फोर फंदे बाइंड करने हैं। तो एक ये भी हम पीछे को ही करेंगे क्योंकि राइट साइड है। इस फंदे को चाहे पलटा लीजिए जैसा आपका दिल करे। तो दो का एक, फिर दो का एक दो बार, दो का एक तीन बार, दो का एक चार बार। तो हमने चार बार दो का एक दो का एक कर लिया कटिंग के लिए। आगे जैसा डिजाइन है वो हम बनाएंगे।
ऐसे। ये देखिए फ्रेंड, हमने 24 पे तो मार्क लगा रखा है, बाकी हमारे ये फंदे बचे हैं, इनको हमने बारी बारी से हर सीधी सिलाई में कम करना है। हमने चार फंदे कम किए, अब हम तीन फंदे कम करेंगे। एक, दो और तीन। अब हमने तीन फंदे कम कर दिए, एक फंदा इसमें है, बाकी फंदे हम ऐसे ही बुन लेंगे जैसे हैं। तो आगे भी मार्क रखेंगे क्योंकि जहां तक हमने फंदे कम करने हैं, घटाई देनी है, तो हम बाकी के फंदे जैसे बुनते आ रहे हैं वैसे ही बुन लेंगे। तो पूरी सिलाई ऐसे कंप्लीट करेंगे। बैक साइड हम हर बार प्लेन सिलाई बनाएंगे, कोई फंदा कम नहीं करेंगे, ना लास्ट में ना फ्रंट में। तो हम ऐसे ही पूरे के पूरे फंदे बैक साइड में बुन देंगे। ये देखिए फ्रेंड, हम फिर अब आगे हैं यहीं पे, तो हमने चार और तीन कम किए, अब दो करेंगे, दो, सिर्फ दो फंदे, वो भी पीछे को ऐसे दो फंदे कम किए, एक और दो, तो हमारा एक ही फंदा बचा है। फिर हम जैसा डिजाइन है वो बनाएंगे और एक फंदा बचा है उसको भी कम करेंगे। तो ऐसे हम ये डिजाइन पूरा अपना बुन लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, ये कटिंग हमारी होगी है, एक ही फंदा बचा है, हमने मार्क लगा रखा था। अब हम इस एक फंदे को भी कम करेंगे, मार्क हटा देंगे और इस वाले फंदे को इसके साथ हम एक करेंगे, तो हमारे 24 फंदे बच जाएंगे लास्ट में। तो हम इसको भी फिर ऐसे ही सिलाई को बुनेंगे, जो जैसा डिजाइन है वो हम डालेंगे। तो ऐसे हमारी पाँच, चार, तीन, दो और एक की कटिंग होगी है प्रॉपर, और 24 फंदे बचे हैं वो हम बुनेंगे। ये देखिए फ्रेंड, कटिंग हमारी होगी है शोल्डर की, लेकिन ये हमारा अभी हमने 9 इंच शोल्डर बुनना है, ये हमारा अभी 8 इंच बुना गया है कटिंग डाल के। ये देखिए जहां से स्टार्ट की थी ना हमने कटिंग, जहां से, तो अभी ये 8 इंच बुना गया है, 8। अभी 1 इंच और बुनना है, तो 1 इंच हम जो बुनना है ना पीछे का गला, वो हम सिंपल ही बुनेंगे। जितने फंदे हैं इन्हीं को ही अब हम बुनते जाएंगे, तो थोड़ी सी डीप शेप आ जाएगी, क्योंकि गर्ल्स के लिए गोल गला है तो पीछे से हम ज़्यादा उठा हुआ नहीं बनाएंगे, थोड़ा सा डाउन बनाएंगे कि जीन के साथ भी पहन सके और अपने सूट के साथ भी पहन सके। तो जैसा है वैसा ही हम इसको अब एक इंच और बुन देंगे ट्वेंटी फोर फंदों को। तो ये बुन के हम दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, हमने कटिंग करके एक इंच जितनी कटिंग हुई एक इंच ऊपर बुना है। अब हमारा जो शोल्डर है जो कि पंद्रह साल से लेके छब्बीस साल तक ऐसे ही आता है, थोड़ा सा कम कर सकते हैं अगर <coughs> अठारह साल से लेके छब्बीस साल तक ऐसे ही आएगा, अट्ठाईस साल तक, तीस साल तक। ये देखिए नौ इंच हमारा अब, क्योंकि हमने जहां से कटिंग स्टार्ट की थी, जहां से ये जहां से स्टार्ट होती है ना तो ये एंड आता है, तो जहां से की ना हमने तो नौ इंच पूरा शोल्डर हमने बुन लिया है। डिजाइन हमने साथ में बुन दिया है और ये डिजाइन इतना आया है बीच में, बाकी आपने देख ही लिया है। चार तीन दो एक की हमने कटिंग कर दी है। अगर बड़े का साइज है डबल एक्सल तो आपने पाँच चार तीन दो फाइव फोर थ्री टू एक की कटिंग करनी है। शोल्डर के फंदे आपने फिर ट्वेंटी एट रखने हैं, हमने ट्वेंटी फोर रखे हैं। ऐसी सेम कटिंग इधर करनी है। अब हम जैसे ही ये कटिंग कर लेंगे फिर हमारा ये रॉन्ग साइड है, ऐसे बैक साइड है, बैक साइड आता है। अब हमने जहां से थ्रेड लगाना है इसी थ्रेड को काट कर हम आगे जितना रखना है रख लें। फिर हम जहां पे थ्रेड लगाकर इधर की कटिंग करनी है, तो इधर की कटिंग भी हम इसी सिलाई को साथ लेकर करेंगे। हम जैसे फंदे हैं वैसे बुनेंगे, लेकिन अब हम जहां से ही चार फंदे कम कर देंगे ऐसे। एक, अगर आपका बीच में ऐसे गैप सा आता है तो इसको उठा लीजिए और सिर्फ दो का एक कीजिए, तो सिलाई बुन दीजिए। आपने अभी कम कोई फंदा नहीं करना है। हमने क्या करना है, एक फंदा जहां से उठा लेना है, जो हमारी ये चेन बनती है वहां से एक चेन उठाइए साथ में और दो का एक कर दीजिए। फिलहाल हम इस सिलाई में कोई फंदा कम नहीं करेंगे, जो जैसा है वैसा हम बुनेंगे। दो तीन चार दस फंदे इधर से कम करेंगे बारी बारी से। हमने मार्क इधर भी लगा रखा था ना ट्वेंटी फोर के बाद, तो ये पहले वाले दस फंदे हैं, इनको दस ही रखना है, टेन ही रखना है। दो चार छः आठ, चार छः आठ नौ और एक दस, टोटल है दस फंदे।
ये देखिए, ये फंदा बुना था ना हमने, दो चार छः आठ दस, दस के दस फंदे हैं। अब हम जो डिजाइन जैसा दिख रहा है वो बनाना है, लेकिन मार्क को भी हमने साथ में रखना है। इन ट्वेंटी फोर फंदों को हमने बचा के रखना है, शोल्डर के हैं। तो आप ऐसे बैक साइड से पूरी सिलाई बना दीजिए। ये देखिए हमने बैक साइड की सिलाई बुन ली। अब आते हैं फ्रंट साइड में। फ्रंट साइड में हमने ये पूरी सिलाई डिजाइन के साथ बुननी है जहां तक। ये देखिए फ्रेंड, अब सेम कटिंग हमने सेम कटिंग करनी है जैसे इधर की। तो हमारे दस फंदे हैं, इनको हम पहले चार फंदे कम करेंगे। एक, दो का एक किया, इधर डाला, दो, तीन और चार। तो चार फंदे हमने कम कर दिए। अब बाकी के फंदे जैसे हैं बैक साइड में वैसे हम बुन लेंगे पूरी सिलाई। तो इधर भी हम चार किए हैं, फिर तीन करेंगे, फिर दो करेंगे, फिर एक करेंगे और ऐसे ही लंबाई हम सेम बुन देंगे। ये देखिए हमने चार फंदे कम किए हैं जहां से थ्रेड लगाया। अब हम तीन फंदे कम करेंगे। थ्रेड कहाँ है? एक, दो और तीन। बाकी जैसे फंदे हैं वैसे ही बुन लेंगे। मार्क फिर लगा लेंगे क्योंकि ट्वेंटी फोर इधर फंदे हैं तो हम वैसा ही बुनेंगे जैसा कि बैक साइड से कोई भी डिजाइन बुन रहे हैं। जी देखिए अब हम दो फंदे कम करेंगे, एक और दो, सेम वैसे ही जैसे उधर किया था, कर लिया। अब इसको छोड़ देंगे क्योंकि एक ही फंदा बचा है, उसको हम नेक्स्ट सिलाई में कम करेंगे। तो आ जाएगा चार तीन दो फिर एक। ये देखिए फ्रेंड, एक फंदा और बचा है, एक फंदा और कम करके फिर एक इंच हम जैसे इधर बुना है प्लेन ऐसे ही बुन देंगे। इतनी सिलाइयां, दो चार छः आठ दस, दस सिलाई ऊपर और सिंपल बन जाएगी और हमारा गला रेडी हो जाएगा। तो हम एक फंदा जो है उसको भी कम कर देंगे और फिर हम आगे जैसा है जितने फंदे हैं ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर फंदे हम बुनते जाएंगे एक इंच और, और हमारा नौ इंच शोल्डर रेडी हो जाएगा।
ये देखिए फ्रेंड, जैसे इसमें हमने GOLE GALE की CUTTING की है, अभी दस सिलाइयाँ और बनेगी तो बराबर आ जाएगा। ये बैक का है, ऐसे ही सेम हमने फ्रंट का भी करना है। फ्रंट की बात ये है कि फ्रंट का हमने ओनली पाँच इंच शोल्डर बुनना है। पाँच इंच शोल्डर बुनकर चार इंच और बुनना है, लेकिन ये CUTTING जो है सेम जहां पे करनी है। ट्वेंटी फोर फंदे रखने हैं, ट्वेंटी फोर दस फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं जो बार बार चार पाँच तीन दो एक कम कम करेंगे और बीच के फंदे सेम हमने कम कर देने हैं। तो इसका भी गला हम CUTTING करके आपको फिर दोनों गले दिखा देंगे। जो देखिए फ्रंट CUTTING हमारी GOLE GALE की बैक की होगी है। अब सेम CUTTING हम फ्रंट की करेंगे और ये हम एक इंच बुना ऊपर खाली, हम तीन इंच ऊपर बुनेंगे। कैसे, ये देखिए ये फ्रंट है, फ्रंट का जो भाग है वो हमने पांच इंच बुन लिया है और जहां से GOLE GALE की CUTTING करेंगे एक CUTTING डीप आएगी तो पांच इंच, ये देखिए जहां से पांच इंच बुना है, चार इंच आगे बुनना है और इतना, तो जितनी CUTTING फ्रंट बैक की हुई है उतनी फ्रंट की होएगी। फ्रंट की CUTTING होने के बाद बाकी सिंपल बुनेंगे ऊपर। तो जो देखिए हमने ये लगा दिए हैं इसमें भी मार्क, तो आप भी इसमें मार्क लगा लीजिए उसी हिसाब से। थर्टी फोर फंदे, ट्वेंटी फोर का हमारा ये शोल्डर है, ट्वेंटी फोर का दस फंदे हम चार तीन दो एक ऐसे CUTTING करेंगे। अब हम ये रॉन्ग साइड से आ रहे थे तो हमने ये, ये देखिए जहां से मार्क हमारा है, लेकिन हमने पूरे फंदे जहां से कम करने हैं, तो हम ऐसे रॉन्ग, ये बैक साइड है तो बैक साइड के फंदे हम जहां से ऐसे कम करेंगे। दो का एक थ्रेड फंदा इधर डाला, फिर दो का एक, फिर दो का एक, तो ऐसे हमने ये बीच वाले फंदे कम करने हैं जहां तक टोटल। ये देखिए हमने एक बार में ही ये सारे फंदे कम कर दिए। अब हम ये दस फंदे चार तीन दो एक करके कम करेंगे, लेकिन हम मार्क हटा देंगे जहां से, और अभी हमारा एक फंदा और कम होगा। बाकी जो जैसे हम बैक साइड से बुनते हैं वैसे बुनेंगे और पूरी सिलाई बनाएंगे। पूरी सिलाई बनाने के बाद फिर हम जब इधर आएंगे तो फिर चार फंदे, फिर तीन दो एक, तो ऐसे हमने सेम बैक गले की तरह ही इधर भी CUTTING कर देनी है और CUTTING करके फिर सीधा बुनेंगे, फिर आपको दिखाएंगे।
ये देखिए फ्रेंड, हमने एक गला बुन लिया है, आगे और पीछे का मतलब कटिंग डाल दी है। कटिंग डालकर हमने दोनों आगे और पीछे के पीस को बाइंड कर दिया है। जी देखिए, है ना, डिजाइन भी बराबर आया है। अब इसकी जो हम इसको बाइंड करना आपको बता देंगे कैसे। अभी एक तरफ हमने नहीं किया है तो हमने इसकी जो डीप डीप गला बना है, कट किया है, उसकी हम आपको लेंथ बता देते हैं। ये देखिए छः, ये बीच का है ना, छः इंच है, छः इंच लेंथ है इतनी आगे की। और जो पीछे की है वो भी हम आपको बता देते हैं। पीछे जो बीच का भा, भाग है ना, तो पीछे की चार इंच आई है, ये देखिए ऐसे डीप। तो अब इसको बाइंड कैसे करना है वो हम आपको बताते हैं। हमने इन पीस को उल्टा करना है, ऐसे उल्टा करके फिर हमने बाइंड करना है। ये दोनों पीस उल्टे ऐसे आपस में पकड़ लेने हैं। पकड़कर अब इसको हम थर्ड सिलाई से बाइंड करना है, क्योंकि 24 फंदे ये हैं, 24 शोल्डर के ये है। तो ये हमने देखिए बाइंड किया है। आपने अब जहाँ पे दूसरी तरफ कैसे बाइंड करना है वो बता देते हैं, हमने पहले कर लिया था। तो जैसे हमारा जो थ्रेड हमने छोड़ा था साथ में लंबाई में, उसी को ले लेते हैं और दो फंदे आगे वाले, एक उस सिलाई का, एक, एक उस सिलाई का, दोनों फंदे हम ले लेंगे और फिर इन दोनों फंदों को ही लेकर एक सिलाई से हम ऐसे बुनेंगे। बुनने के बाद छोड़ देंगे, फिर दूसरे दो फंदे बुनेंगे, आगे का और पीछे का, और छोड़ देंगे और इस फंदे को ऊपर से टपा देंगे ऐसे। फिर पीछे का फंदा लेंगे ऐसे, आगे का ऐसे, और दोनों फंदों को सिलाई के बीच में से बुनते हुए छोड़ देंगे और इस फंदे को पीछे वाले को आगे ले आएंगे। फिर ए फंदा लेंगे और आगे वाला, दोनों को लेकर दोनों में से ही सिलाई निकाल लेंगे। निकाल कर इसको ऊपर से फंदे को टपाएंगे तो हमारा ये बाइंड होना शुरू हो गया है। जी देखिए सुंदर सा बाइंड होना शुरू हो गया है। तो ऐसे हमने पूरे फंदे बाइंड कर देने हैं और हमारी लुक आएगी ऐसी। ये देखिए फ्रेंड, हमने ये बाइंड कर दिया है ऐसे। और जो हम बाइंड करते हैं ना, उसको बहुत टाइट बंद नहीं करना है। ये देखिए कितना लूज है। अगर टाइट बंद करेंगे तो शोल्डर की इधर से फिनिशिंग नहीं आती।
तो फिनिशिंग देने के लिए ही हमने इसको थोड़ा लूज बंद करना है, ऐसे आपस में जोड़ना है जैसे इधर जोड़ा हुआ है। तो ऐसे करके हम बाइंड कर देंगे और गले की शेप हमारी देखिए कितनी सुंदर आई है। अगर आपको गले की एक कटिंग करना अच्छा लगा हो तो हमें लाइक और Subscribe जरूर करें। और फ्रेंड्स, इसका जो गले के फंदे उठाएंगे ना, गोल गला कैसे बनाते हैं वो उस, उसकी वीडियो नेक्स्ट अपलोड करेंगे, नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे और फिर आ, हम अपलोड करेंगे। और ये भी बताएंगे आगे से कितने फंदे उठाने हैं और बैक से कितने फंदे उठाने हैं और गोल गला परफेक्ट बन के आएगा कैसे। तो चलिए फ्रेंड, पहले इसको लाइक एंड Subscribe कीजिए, उसके आगे फिर हम आपको बताएंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा। आप खुश रहिए परिवार के साथ। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रोजेक्ट के साथ। तब तक बाय बाय।